आज की मुख्य खबरों में सभी दोस्तों का स्वागत है। और जितने भी नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ वाले बच्चे हैं, उन सभी के लिए महत्वपूर्ण आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ, ट्वेल्थ वाले सभी बच्चे पढ़ाई को स्टार्ट कर दे वापस, क्योंकि जल्द ही आपकी परीक्षा होने वाली है। टाइम टेबल नए जो आएँगे आपको बता दिया जाएगा कब आएँगे, सारी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो सभी स्टूडेंट वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। सभी क्लास के लिए आज की मुख्य जो खबरें हैं वो आपको बताया जाएगा। सबसे पहले हम बारहवीं क्लास को ले, ले लेते हैं। यहाँ पर देखिएगा, स्कूल शिक्षा मंत्री परमार ने कहा है कि बारहवीं की परीक्षा पर जून के पहले सप्ताह में होगा फैसला। दोस्तों, बारहवीं की परीक्षा तो होगी, ठीक है, टाइम टेबल भी घोषित कर दिया जाएगा, जून के प्रथम सप्ताह में बता दिया जाएगा आपको जो भी फैसला लिया जाएगा। देखिए, मैं बता देता हूँ, स्कूल शिक्षा विभाग ने बारहवीं की परीक्षा की आवश्यक तैयारियाँ कर ली है। मध्य प्रदेश में बारहवीं की परीक्षा कैसे और कब होगी, इस पर निर्णय एक जून को होगा। ये बात स्कूल शिक्षा और सामान्य प्रशासन राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार ने सोमवार को कही। परिस्थितियाँ अनुकूल होने पर पुराने पैटर्न से ही एग्जाम होंगे। परमार ने बताया कि मंत्री समूह के चेयरमैन व रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सीबीएसई की परीक्षा के संबंध में अनुरोध किया कि राज्य की जमीनी हकीकत देखते हुए परीक्षा के संबंध में उचित निर्णय लिया जाए। साथ ही दोस्तों देखिएगा, यहाँ पर क्या कहा गया है कि बारहवीं की परीक्षा का मामला मध्य प्रदेश ने रखा सुझाव, संभव हो तो छात्रों और शिक्षकों का वैक्सीन कराए। मतलब जहाँ तक संभव होगा वहाँ तक परीक्षा से पहले सभी बच्चों को और शिक्षकों को क्या करें, वैक्सीन लगाएँ। तो ये महत्वपूर्ण अपडेट थी बारहवीं क्लास को लेकर। और यहाँ पर देखिएगा, जून के तीसरे सप्ताह में दसवीं का रिजल्ट जारी करने की तैयारी और स्कूलों को 10 जून तक ओ एम आर सीट में मंडल भेजने होंगे अंक। दोस्तों, ये तो स्कूल के द्वारा माध्यमिक शिक्षा मंडल में आपके ओ एम आर सीट में जो अंक है वो भरकर भेजना होगा। ये क्लास टेंथ को लेकर महत्वपूर्ण अपडेट थी। और साथ ही मैं आपको बता देता हूँ, जितने भी हमारे नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट हैं जो हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं, साथ ही दोस्तों इसी प्रकार की पल पल की अपडेट यदि आप तक नहीं पहुंच पाती है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, ताकि आपको आने वाला नेक्स्ट वीडियो समय पर मिलता रहे। साथ ही दोस्तों हमारे नाइन्थ वाले और इलेवेंथ वाले जो स्टूडेंट हैं, बहुत सारे स्कूलों के द्वारा आपका जो रिज़ल्ट है वो ऑनलाइन अपडेट कर दिया गया है। यदि आपको देखना नहीं आता है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम आपको उसी कमेंट में एक लिंक भेजेंगे वीडियो की, उस वीडियो को देखकर आप उस तरह से अपना रिज़ल्ट चेक कर सकते हैं। तो कमेंट करके ज़रूर बताना कि हमें रिज़ल्ट देखना नहीं आता है, ऐसा कमेंट करेंगे आप तो हम लिंक आपको सेंड कर देंगे। अब यहाँ पर देखिएगा, बारहवीं की बोर्ड परीक्षा नहीं कराने वाले राज्य छात्रों का करेंगे अहित, ठीक है। तो जो राज्य ये कहेंगे कि हमें बारहवीं की परीक्षा नहीं कराना है तो ऐसे में बच्चों का अहित होगा, ठीक है, उनका फ़ायदा नहीं होगा। जून के अंतिम सप्ताह में शुरू हो सकती है बारहवीं बोर्ड की परीक्षा। देखिए दोस्तों, मैं बता देता हूँ यहाँ पर जून में लास्ट वीक में, जून के लास्ट वीक में बारहवीं की परीक्षा शुरू हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर ये महत्वपूर्ण अपडेट तो क्लास ट्वेल्थ के लिए है और टेंथ के लिए जो थी मैंने बता दिया था आपको, और नाइन्थ और इलेवेंथ के लिए, सॉरी नाइन्थ और इलेवेंथ के लिए मैंने बता दिया किस तरह से आप अपना रिजल्ट चेक करेंगे, उस तरह से आपको रिजल्ट अपना देखना है। और देखिए यहाँ पर, और सभी बच्चे बिल्कुल भ्रमित ना हो ट्वेल्थ वाले, जब भी आपके एग्ज़ाम होंगे, एग्ज़ाम होने के बाद जब आपका रिजल्ट आएगा उसके बाद में ही आपका कॉलेज में प्रवेश लिया जाएगा। ये भी आज की महत्वपूर्ण अपडेट थी जो मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। आपके रिजल्ट जो आ जाएंगे उसके बाद ही न्यू एडमिशन होंगे कॉलेजों में, तो बिल्कुल आप निश्चित रहें। ये देखिएगा, और भी जो महत्वपूर्ण अपडेट आज आई है मैं आपको बता रहा हूँ। बस दोस्तों यही महत्वपूर्ण खबरें थी जो मेरे द्वारा आपको बता दिया गया दोस्तों। साथ ही आज का वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर कीजिएगा। साथ ही इसी प्रकार की अपडेट को पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाला हर वीडियो समय पर मिलता रहे। ओके दोस्तों, तो मिलते हैं हम एक और महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।